पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया है दो फरवरी को, बी ऑप्शन राइट होगा। दो फरवरी को मनाया गया है, दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया गया है। हर साल फरवरी को दो तारीख को वेटलैंड डे यानी कि आर्द्र भूमि दिवस के रूप में मनाया जाता है। वेटलैंड्स जमीन की वह हिस्सा होता है जहां पानी और भूमि आपस में मिलते हों। ये हमारे पारिस्थितिक तंत्र के लिए बहुत ज़रूरी है। नदियों, तालाबों, झीलों आदि की खराच होती है। स्थिति को देखते हुए दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को, कब? दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को ईरान के रामसर में वेटलैंड कन्वेंशन को अपनाया गया था। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे उत्कृष्ट मानवीय प्रयासों के लिए चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, सोनू सूद को। ठीक है ना, सोनू सूद को उत्कृष्ट मानवीय प्रयासों के लिए champions of the change award से सम्मानित किया गया है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या इससे बनेंगे कि मिस अमेरिका 2024 का ताज मेडिसन मार्ग ने जीता था। ठीक है ना। प्रसिद्ध बंगाली लेखक सीसत मुखोपाध्याय को 2023 कुमेम्पू राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिला है। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार से बी आर कंचोज को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में प्रशांत कुमार को किस राज्य का कार्यवाहक डीजीपी नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। ठीक है ना, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश राज्य का कार्यवाहक डीजीपी नियुक्त किया गया है प्रशांत कुमार को। अब बात है उत्तर प्रदेश की, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। और गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं। अब बात है उत्तर प्रदेश, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या बनेंगे कि भारत का पहला केंद्र वित्त पोषित गाय अभ्यारण्य मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरनगर में बनाया जाएगा। भारत की पहली एआई सिटी लखनऊ में बनेगी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एआई जो सिटी बनेगी कहाँ बनेगी? लखनऊ में बनेगी। सबसे लंबी सोलर लाइट लाइन स्थापना का विश्व रिकॉर्ड अयोध्या में बना है। अयोध्या के बेसन के लड्डू को जीआई टैग भी मिला है। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश सरकार वाराणसी में पच्चीस हजार घरों में सौर छतें स्थापित करेगी। भारत के पहले पूर्ण गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन मथुरा में किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार ने फ़ोन के पार्ट्स पर आयात शुल्क 15% से घटाकर कितना कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, 10% कर दिया है। ठीक है ना। बजट जो 2024 ने सरकार के मोबाइल फ़ोन को आयात शुल्क पर 15% से घटाकर 10% कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले बीच साइड स्टार्टअप फेस्ट का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, मैंगलोर में। ठीक है ना। अब मैंगलोर कहाँ है? मैंगलोर है कर्नाटका में, मैंगलोर है कर्नाटक में। 16 से 18 फरवरी को पहला Mangalore beach side startup fest स्थानीय उद्यमिता के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण है जो शहर के स्टार्टअप विकास को बढ़ावा देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? छठवां क्वेश्चन है, हाल ही में किसे the state of snow leopards in India report जारी की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट होगा, भूपे भूपेंद्र यादव। ये हैं भूपेंद्र यादव जिन्होंने the state of snow leopard in India report जारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में सैंतीसवां सूरजकुंड शिल्प मेला कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो कहाँ आयोजित किया जाएगा? सी ऑप्शन राइट होगा, फरीदाबाद में। ठीक है ना, फरीदाबाद में आयोजित किया जाएगा। फरीदाबाद के सूरजकुंड मेला आज से शुरू, राष्ट्रपति राष्ट्रपति करेंगी उद्घाटन। इनको मिलेगा 50% डिस्काउंट। अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले में सैंतीसवें संस्करण का संस्करण में दुनिया भर की अभूतपूर्व भागीदारी देखने को मिलेगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज दोपहर तीन बजे मेले का उद्घाटन करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना ने किसे नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी राइट होगा, 2024 को। ठीक है ना। भारतीय नौसेना ने समग्र नागरिक मानव संसाधन प्रबंधन को प्राथमिकता देते हुए नौसेना नागरिक को वर्ष घोषित किया है। इसका उद्देश्य प्रशासनिक दक्षता को बढ़ाना दे बढ़ावा देना और कर्मचारी कल्याण को बढ़ाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौवां क्वेश्चन है, उंगलई उंगलई थेड़ी उनगल ओरिल पहल का अनावरण कहाँ किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा उंगलई थेड़ी उनगल ओरिल पहल का अनावरण कहाँ किया गया है? तमिलनाडु में। सी ऑप्शन राइट होगा। अब मैप में कहाँ है तमिलनाडु? ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई है इसकी कैपिटल। करेंसी चीफ मिनिस्टर कौन है? M K Stalin. M K Stalin इसके मुख्यमंत्री है। Governor R N Ravi, R N Ravi यहाँ के गवर्नर हैं। आर एन रवि गवर्नर हैं, ठीक है ना। टाटा पावर ने तमिलनाडु में सत्तर हजार करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है। भारत का पहला तिलापिया पार्वो वायरस तमिलनाडु में रिपोर्ट किया गया था। UPSC के सदस्य के रूप में शीलवर्धन सिंह को नियुक्त किया गया है। बेंगलोर मेट्रो के प्रबंधक के निर्देशक के रूप में महेश्वर राव को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जय शाह को। बी ऑप्शन राइट होगा। जय शाह को क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ग्यारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में अंतरिम बजट 2024 किस मंत्रालय में सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया है? तो रक्षा मंत्रालय में। ए ऑप्शन राइट होगा, रक्षा मंत्रालय में। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अंतरिम बजट 2024 संसद में पेश किया है। यह छठा मौका था जब वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट पेश किया था। साथ ही उन्होंने अपने कार्यकाल का पहला बजट अंतरिम पहला अंतरिम बजट पेश किया है। अंतरिम बजट में प्राप्त डॉक्यूमेंट्स के अनुसार रक्षा मंत्रालय को है एक लाख लाख करोड़ के साथ सबसे अधिक आवंटन दिया गया है। इसके बाद दो दशमलव अठहत्तर लाख करोड़ के साथ सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय दूसरे स्थान पर है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देश का पहला पहला थर्ड सैटेलाइट कहाँ कैंपस कहाँ विकसित हुआ है? तो ऑप्शन सी राइट होगा, उज्जैन में विकसित हुआ है देश का पहला सैटेलाइट कैंपस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य बने हैं? तो सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष बने हैं Ajay Narayan. B option right होगा, अजय नारायण ये हैं अजय नारायण जो कि सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में भारत सरकार ने किस हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा दिया है? तो बी ऑप्शन बी ऑप्शन राइट होगा, सूरत हवाई अड्डा, ठीक है ना। सूरत हवाई अड्डे, केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए गुजरात के सूरत हवाई अड्डे को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाल ही में चंपई सोरेन को किस राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी झारखंड, ठीक है ना। अब बात है झारखंड की, तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या है? झारखंड की कैपिटल है रांची। सीएम कौन है?
सीएम कौन है? चंपई सोरेन। और गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। सीपी राधाकृष्णन यहाँ के गवर्नर हैं। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को आप फॉलो कर सकते हैं और डेली करंट अफेयर्स वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।